आज हम एक नया topic पढ़ेंगे जिसका नाम है time and speed. Time and speed का किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्या रोल रहता है और लगभग इससे कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये सब हम डिटेल में जानेंगे। तो time and speed का किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में इतना बड़ा रोल रहता है कि इससे क्वेश्चन एक या दो पूछा जाता है, चाहे आप ट्रेन को इंक्लूड करें या एक्सक्लूड करें। तो मैं क्वेश्चन आपको सारे के सारे basic to up to level कराऊंगा और सारे क्वेश्चनों की पीडीएफ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। स्टार्ट करते हैं time and speed. hindi में इसे समय और चाल कहते हैं। कुछ बेसिक सी बात आपको पहले से आती होंगी, इनको हम दोबारा से जानते हैं। जैसा कि आपने पढ़ा होगा, चाल बराबर दूरी बट्टे समय होता है, या इसे आप इंग्लिश में कह सकते हैं एस बराबर डी बट्टे टी होता है। इसको थोड़ा और एक्सप्लेन करें तो आप टी बराबर डी बट्टे एस कह सकते हैं। थोड़ा और एक्सप्लेन करने जाऊं तो मैं इसको डी बराबर आप टी इंटू एस कह सकते हैं। ये तीनों के तीनों फॉर्मूले एक ही हैं, थोड़ा सा इंटरचेंज किया गया है तीनों के तीनों फॉर्मूलों में। बता रहे फटाफट से इनको, फिर बताते हैं इसके आगे। तो time and speed में सबसे पहली और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है यूनिट कन्वर्जन की। आपसे यूनिट कन्वर्जन आना चाहिए। अगर आप यूनिट कन्वर्जन कन्वर्ट नहीं कर पाए तो आप किसी भी क्वेश्चन को time and speed के को नहीं ला पाएंगे। तो सबसे पहले सीखते हैं यूनिट कन्वर्जन क्या होता है ना। hindi में से कहते हैं मात्रकों को बदलना, जैसा कि आपको नाम से पता लग रहा होगा। बेसिक बेसिक सी बात जानेंगे। जैसे कि मैंने आपसे कहा किलोमीटर पर आर को आप मीटर पर सेकंड में बदलिए। जैसे ही आप किलोमीटर पर आर को मीटर पर सेकंड में बदलेंगे तो आप गुणा करेंगे पाँच बट्टे अठारह से। आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, आपको डिटेल में आना चाहिए कि एक किलोमीटर बराबर होता है एक हज़ार मीटर और एक आर बराबर होता है छत्तीस सौ सेकंड। जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो आपको पाँच बट्टे अट्ठारह मिलेगा, इसलिए आप पाँच बट्टे अठारह से मल्टीप्लाई करते हैं। अगर आपसे मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर में बदलने के लिए कहा जाए तो जब आप ऐसा कर रहे होंगे तो इसमें उल्टा गुणा कर देंगे अठारह बट्टे पाँच से। ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इसको जब आप कन्वर्ट करेंगे तो इसको एक बट्टे हज़ार लिखेंगे और इसको लिखेंगे एक बट्टे छत्तीस सौ। तो ये नीचे वाले का ऊपर वाले से और बीच वाले का बीच वाले से मल्टीप्लाई करेंगे तो छत्तीस सौ तो यहाँ पहुँच जाएगा और एक हज़ार यहाँ पहुँच जाएगा। यहाँ से ये दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे, फिर ये कट जाएगा, अठारह बट्टे पाँच हो जाएगा। तो बेसिक सी बात यह है कि जब भी आप यूनिट कन्वर्ट कर रहे होंगे किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में, तो आपको केवल इतना देखना है कि पाँच बट्टे अठारह से गुणा करना है, अठारह बट्टे पाँच से करना है। तो जब आप बड़ी यूनिट से छोटी यूनिट की ओर जाएंगे तो आपको छोटी वैल्यू मिलेगी। देखिए पाँच बट्टे अठारह, जब आप छोटी वैल्यू से बड़ी वैल्यू की तरफ जाएंगे तो आपको छोटी वैल्यू मिलेगी, या आप छोटी यूनिट से बड़ी यूनिट की तरफ जाते हैं तो आपको छोटी वैल्यू मिलती है। तो अठारह बट्टे पाँच मिलेगी जब आप छोटी यूनिट से बड़ी यूनिट की ओर जाएंगे, और बड़ी यूनिट से जब छोटी यूनिट की ओर जाएंगे तो छोटी यूनिट मिलेगी आपको, है ना। उतारे फटाफट से इसको। दूसरी बात, जैसे आपसे पूछा जाए एक माइल बराबर कितना होता है, तो एक माइल बराबर होता है 1.6 किलोमीटर होता है। एक माइल बराबर 1.6 किलोमीटर होता है। तो जैसे कि मैंने आपसे कहा कि 144 किलोमीटर बराबर कितना माइल होगा, तो आपको कुछ भी नहीं करना, 144 में केवल 1.6 से भाग देना। जब आप इससे भाग देंगे तो 90 माइल पर आर आ जाएगा। ये क्लियर है ना बात कि जब भी आप एक माइल को लेंगे तो एक माइल बराबर 1.6 किलोमीटर होता है, या आप ऐसा कह सकते हैं 1600 मीटर होता है। ठीक है, तो जब भी आप 144 किलोमीटर या किसी भी किलोमीटर वाली यूनिट को चेंज कर रहे होंगे माइल में, तो फिर आपको कुछ भी नहीं करना, केवल 144 में 1.6 से भाग देना है। जब भी आप इसे भाग देंगे तो डायरेक्ट माइल निकल आएगा। उतारिए फटाफट से इसको। तीसरी बात इसमें यह है कि जब आप माइल पर आर को फीट पर सेकंड में बदलेंगे, माइल पर आर को फीट पर सेकंड में बदलेंगे, तो हमेशा गुणा करना होता है बाईस बट्टे पंद्रह से। अब आप ऐसे कैसे कर रहे हैं साहब, तो ध्यान रखना एक माइल बराबर होता है 1760 यार्ड और एक यार्ड बराबर होता है तीन फीट। बस यहीं से निकल आएगा।
अब आपको पता लगा कि एक माइल बराबर 1760 यार्ड होता है तो एक यार्ड बराबर तीन फीट होता है, हमको बदलना ये है इसमें। तो याद रखें इस चीज़ को, जब भी आप बदल रहे होंगे तो 1760 गुणा आप तीन करेंगे, ये तो आपने फीट बना लिया। और जब आप आर को सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो भाग छत्तीस सौ सौ देंगे आप। तो एक जीरो से तो एक जीरो कटेगी, अगर आप इसको काटेंगे तो तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, एक सौ बीस बार ये कटेगा बेटा। और चार चौका सोलह और चार चौका सोलह और चार तिया बारह, तो चौवालीस बट्टे कितना आया तीस। अब इसको फिर से काटेंगे दो से तो बाईस बट्टे पंद्रह। यही रीजन है कि जब भी आप माइल पर आवर से फीट पर सेकंड में चेंज कर रहे होंगे तो याद रखना हमेशा किससे मल्टीप्लाई करेंगे, बाईस बट्टे पंद्रह से मल्टीप्लाई करेंगे। केवल ये समझना आपको कि एक माइल बराबर कितना यार्ड होता है, तो एक माइल बराबर सत्रह सौ साठ यार्ड होता है और एक यार्ड बराबर तीन फीट होता है। जब आप इसको कन्वर्ट कर रहे हैं तो सत्रह सौ साठ गुणा तीन फीट में कन्वर्ट करेंगे इसको, और बट्टे छत्तीस छत्तीस सौ क्यों कर रहे हैं, क्योंकि सेकंड में कन्वर्ट कर रहे हैं आर को। तो सत्रह सौ साठ गुणा तीन बट्टे छत्तीस सौ जब आप इसको काटेंगे तो ये बाईस बट्टे पंद्रह आएगा। तो जब भी आप माइल पर आर को फीट पर सेकंड में चेंज कर रहे होंगे तो बाईस बट्टे पंद्रह से गुणा करना है। उतारे इसको फटाफट से। और अगर आप फीट पर सेकंड को माइल पर आर में बदलेंगे तो गुणा करना होता है पंद्रह बट्टे बाईस से, बस उल्टा कर देंगे इसको भी। अगर आप समझें तो किलोमीटर पर आर की तरह ही किया है इसका उल्टा। तो याद रखना जब भी आप ऐसा कर रहे हो तो माइल पर आर से फीट पर सेकंड में कन्वर्ट करने पर न्यूमेरिकल वैल्यू बढ़ जाती है, बस ये इंपॉर्टेंट है इसमें। और फिर अगर हम इसका उल्टा करें तो न्यूमेरिकल वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाती है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। अगर थ्योरेटिकल क्वेश्चन बनता है तो आप थ्योरेटिकल इस चीज़ को समझ सकते हैं कि जब भी आप माइल पर आर को फीट पर सेकंड में चेंज करेंगे तो न्यूमेरिकल वैल्यू बढ़ती है, और जब आप फीट पर सेकंड को माइल पर आर में चेंज करेंगे तो न्यूमेरिकल वैल्यू घट जाती है। जैसा कि आपको दिख रहा है यहाँ पे जो हर है बाईस है जो बड़ा है, और आगे वाले पोर्शन में या पहले वाले पोर्शन में ये हर कैसा था, छोटा था। अगर आप इसको मान लीजिए कि एग्जाम्पल के तौर पे समझना चाहें तो ऐसे समझ सकते हैं आप। जैसे कि मैंने कहा आपसे कि 45 माइल पर आर को फीट पर सेकंड में बदलिए। तो देखिए 45 गुणा आप कर रहे होंगे बाईस बट्टे पंद्रह। अब इसको काटेंगे बाईस से, पंद्रह से पंद्रह तिया पैंतालीस और बाईस तिया छियासठ। तो देखिए पैंतालीस से छियासठ हुई वैल्यू, तो न्यूमेरिकल वैल्यू पे कुछ फर्क पड़ा कि नहीं पड़ा? तो ये वैल्यू बढ़ गई। तो बस इतना याद रखना है, जब भी आप माइल पर आर से फीट पर सेकंड में चेंज करेंगे तो न्यूमेरिकल वैल्यू बढ़ती है, और जब आप फीट पर सेकंड से माइल पर आर में चेंज करेंगे तो न्यूमेरिकल वैल्यू घटती है। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ भी पूछ ली जाती है इसमें, जैसे कि भूमि की माप पूछ ली जाए तो आपको ये आना चाहिए। भूमि की माप पूछी जाए तो भूमि की माप के लिए कुछ भी नहीं करना पड़ता, छोटी-छोटी चीज़ें पूछी जाती है। जैसे कि मैंने कहा आपसे एक एकड़ बराबर कितना होता है, तो एक एकड़ बराबर पूछा जाए तो एक एकड़ चार हजार वर्ग मीटर के बराबर होता है। अगर आपसे एक एकड़ पूछा जाए तो एक एकड़ हमेशा होता है चार हजार वर्ग मीटर के बराबर, इसे इंग्लिश में एयर कह देते हैं। दूसरी माप बड़ी होती है इससे एक हेक्टेयर। अगर हेक्टेयर की माप पूछी जाए तो एक हेक्टेयर बराबर होता है दस हजार वर्ग मीटर। अगर आपसे एक बीघा पूछा जाए तो एक बीघा की जो माप होती है वो तेईस सौ वर्ग मीटर या तेईस सौ पाँच वर्ग मीटर ली जाती है। तो ये जो मापें हैं आपकी, एक एकड़ बराबर चार हजार वर्ग मीटर होता है, एक हेक्टेयर बराबर दस हजार वर्ग मीटर होता है, एक बीघा बराबर तेईस सौ वर्ग मीटर या तेईस सौ पाँच वर्ग मीटर होता है। ये जो चीज़ें हैं आपकी मोस्टली लेखपाल वगैरह में या पटवारी वगैरह में पूछी जाती हैं। इनका रेलवे, एनटीपीसी या एसएससी से कोई मतलब नहीं है। अगर आप सीखना चाहें तो इसको सीख सकते हैं। रही दूसरी बात, अगर हम बात करें एक एकड़ की बीघा की, तो इसमें 1.73 बीघा होता है, लेकिन हम इसको 1.75 लेके चलते हैं। और बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये सारी की सारी यूनिट पक्के में है, पक्के बीघा में, याद रखना पक्के बीघे में है, क्योंकि कहीं-कहीं जगह पर, किसी-किसी जगह पर ये यूनिट बदलती रहती हैं जहां पे कच्चा बीघा आता है। जब भी कोई इंटरनेशनल या नेशनल सिस्टम आता है तो वो इसी माप से भूमि की माप करता है। ठीक, उतारे फटाफट से इसे हटा दो ना।
टाइप नंबर फर्स्ट डालिए इसमें सबसे पहले, टाइप नंबर फर्स्ट डालिए और टाइप नंबर फर्स्ट में समझिए क्या होता है। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था एस बराबर डी बट्टे टी होता है। अगर मैं बात करूं तो देखिए एस प्रोपोर्शनल है डी के, कहने का मतलब एस है अनुक्रमानुपाती डी के। अगर मैं बात करूं एस रेसिप्रोकल है टी के, तो यहां तो आप देख रहे हैं व्युत्क्रमानुपाती और यहां आप देख रहे हैं क्या है अनुक्रमानुपाती। यहां जब समय निश्चित होगा तो एस प्रोपोर्शनल डी रहेगा और यहां जब दूरी निश्चित होगी तो एस प्रोपोर्शनल टी रहेगा। कहने का मतलब ये है कि साहब अगर एस वन एस टू दिया गया हो और समय निश्चित हो तो D one ratio D two रहेगा। अगर मान लीजिए S one ratio S two X Y है और समय निश्चित हो तो ये भी एक्स रेशियो वाई रहेगा। दूसरी सिचुएशन में S one ratio S two दिया है और यहाँ अगर दूरी निश्चित है तो T one ratio T two जो निकलेगा एक्स रेशियो वाई, तो वाई रेशियो एक्स बन जाएगा क्योंकि ये इसका उल्टा है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, आपको काफ़ी लंबे अरसे तक याद रहनी चाहिए क्योंकि इसी से मोस्टली सत्तर परसेंट क्वेश्चन लगाए जाएंगे। ध्यान रखना इस बात को। इस पे आप फाइव स्टार डाल लें। कहने का मतलब कि जितनी भी चीज़ें मैं आपको कराऊंगा मोस्टली इसी से रिलेवेंट होंगे। उतारे फटाफट से डाले। सबसे पहला क्वेश्चन, एक व्यक्ति किसी गंतव्य पर, एक व्यक्ति किसी गंतव्य पर जाता है, यदि वह अपनी वास्तविक चाल की चार बट्टे पांच चाल से चले, यदि वह अपनी वास्तविक चाल की चार बट्टे पांच चाल से चले तो वह बीस मिनट में पहुंचता है। तो व्यक्ति के पहुंचने का निर्धारित समय ज्ञात कीजिए। देखिए ध्यान दीजिए इस क्वेश्चन पे। जैसे कि उसने कहा कि कोई व्यक्ति अपनी वास्तविक चाल की चार बट्टे पांच चाल से जाता है। अगर मैं बात करूं तो ये जो फ्रिक्शनल वैल्यू दी है ये ओरिजिनल वैल्यू रहती है, याद रखना किसी भी पोर्शन में आप पढ़ रहे हो। ओरिजिनल वैल्यू का मतलब मूल मान रहता है, ठीक। जैसे उसने कहा चार बट्टे पाँच, तो ओरिजिनल वैल्यू ये है पाँच से जा रहा होगा, उसके बाद किससे जा रहा होगा वो चार से जा रहा होगा। तो हम बात करें speed की, तो सबसे पहले वो किससे जा रहा था, पाँच से। अब किससे जा रहा है वो, चार से। अब किसी निश्चित गंतव्य पे जाता है, तो मैंने आपको बताया था कि दूरी निश्चित है, तो T one ratio T two क्या होगा, चार रेशियो पाँच। बस इतना समझना है आपको। जब भी आप ऐसे क्वेश्चन कर रहे हो तो बस इतना याद रखना है कि दूरी निश्चित है तो speed का रेशियो दिया गया तो आप टाइम का रेशियो इसका उल्टा करके निकाल देते हैं। तो जब आप इसका रेशियो निकाल रहे हैं तो ये तो फाइव आर हो गया, ये फोर आर हो गया, ऐसे ये फोर आर हो गया और ये फाइव आर हो गया। उसने कहा कि वह अब बीस मिनट में पहुंचता है, तो अब वह बीस मिनट में पहुंचता है तो इसका मतलब पांच यूनिट की वैल्यू दे रखी है उसने बीस, यही तो है इसका पहुंचने वाला। अब ये बीस वैल्यू दे रखी है तो इससे अगर मैं काटूंगा इसको तो आर की वैल्यू कितनी आएगी, चार। तो यहाँ से आप देखें एक आर का वैल्यू चार है तो इसमें हम चार से मल्टीप्लाई कर दें तो कितना आएगा, सोलह मिनट। तो पहुंचने का उसका निर्धारित समय क्या रहा, सोलह मिनट रहा। इसे उतारे फटाफट से। एक व्यक्ति किसी गंतव्य पर, एक व्यक्ति किसी गंतव्य पर अपनी वास्तविक चाल की पाँच बट्टे सात चाल से जाता है। एक व्यक्ति किसी गंतव्य पर अपनी वास्तविक चाल की पाँच बट्टे सात चाल से जाता है तो वह बयालीस किलोमीटर की दूरी, तो वह बयालीस किलोमीटर की दूरी एक घंटे चालीस मिनट अड़तालीस सेकंड में तय करता है। तो वह बयालीस किलोमीटर की दूरी एक घंटे चालीस मिनट अड़तालीस सेकंड में तय करता है। तो व्यक्ति की वास्तविक चाल ज्ञात कीजिए। तो ध्यान दीजिए इस क्वेश्चन पे, बेसिक सा क्वेश्चन है, ज़्यादा कुछ इसमें पूछा नहीं है, केवल इसी क्वेश्चन को एक्सटेंड कर दिया है ना। देखिए अगर हम बात करें कोई व्यक्ति अपनी पाँच बट्टे सात चाल से जाता है, मैंने अभी आपको तुरंत बताया था कि ये ओरिजिनल speed होती है, तो ये इसकी speed है सात, जा रहा है पाँच से, पहले सात थी अब पाँच है। अगर मैं टाइम का रेशियो आपसे पूछ रहा हूँ तो कितना आएगा, पाँच रेशियो सात। अब ध्यान दीजिए कोई दूरी थी जो थी बयालीस किलोमीटर है ना। अब इस दूरी को तय करने के लिए है ना, इस दूरी को तय करने के लिए उसको लगते हैं टाइम कितना, एक घंटा प्लस चालीस मिनट प्लस अड़तालीस सेकंड। तो ध्यान दीजिए इस बात पे, आपके हिसाब से तो ये टाइम लग रहा है और उसके हिसाब से ये टाइम लग रहा है। तो इस टाइम को आपको कन्वर्ट करना होगा, एक आर तो है ही ये, प्लस इस चालीस मिनट को कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा आपका चालीस बट्टे साठ। इसको कन्वर्ट करेंगे तो ये अड़तालीस बट्टे साठ गुणा साठ, क्योंकि छत्तीस सौ बनता है ये। फिर अगर आप इसको काटेंगे तो ये इस टाइप से कटेगा, सेवन आर बराबर एक प्लस दो बट्टे तीन प्लस बारह चौका अड़तालीस, बारह पन साठ और चार से कटेगा ये पंद्रह बार, तो एक बट्टे पिचहत्तर। अब आप एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आ रहा होगा इसका पिचहत्तर। जब आपका एलसीएम पिचहत्तर आ गया तो यहाँ पे पिचहत्तर आएगा प्लस ये पच्चीस बार कटेगा, यहाँ पचास आ जाएगा प्लस एक आ जाएगा, तो सेवन यूनिट की जो वैल्यू आएगी वो एक सौ छब्बीस बट्टे पिचहत्तर आएगी। आप अगर इसको काटेंगे तो ये अब ऐसे कटेगा सात से सात एकम सात और सात आठ छप्पन बट्टे पिचहत्तर। और इसको अगर आप आगे सॉल्व करेंगे तो तीन से कटेगा छः बट्टे पच्चीस। तो आप कह सकते हैं यहाँ इधर देखें, अगर नहीं दिख रहा है तो एक आर की वैल्यू आएगी छः बट्टे पच्चीस। अब एक आर की वैल्यू छः बट्टे पच्चीस आ रही है तो वास्तविक टाइम ये था बेटा, तो पांच आर की वैल्यू कितनी आएगी, पांच गुणा छः बट्टे पच्चीस। इसको अगर आप काटेंगे तो पांच आर की वैल्यू आ गई कितनी, छः बट्टे पाँच। अब मैंने आपको बताया कि चाल बराबर दूरी बट्टे समय होता है और दूरी उसने पहले से दे रखी है आपको, तो चाल बराबर दूरी बट्टे समय आप निकाल रहे होंगे तो ध्यान दीजिए, दूरी दे रखी है आपको बयालीस किलोमीटर और समय दे रखा है आपको छह बट्टे पांच। तो आप इसको यहां काटेंगे तो ये कट के आएगा कितना, छह सत्ते बयालीस, पैंतीस किलोमीटर पर आवर। तो चाल कितनी आई इसकी, ओरिजिनल speed पैंतीस किलोमीटर पर आवर। अगर आगे वाली नई speed पूछता है तो पच्चीस किलोमीटर पर आवर। ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि ये इसका फाइव टाइम है, तो ये भी श्योर बात है, ये भी फाइव टाइम होगा इसका। तो ध्यान रखना जब भी ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, टाइम नहीं लगाना है, केवल कैलकुलेशन के ऊपर डिपेंड करती हैं सारी की सारी चीज़ें कि रेशियो उसने दिया है, बस उस रेशियो पे चलना है आपको। उसने कहा कि एक व्यक्ति अपनी वास्तविक चाल की पाँच बट्टे सात चाल से जाता है तो ओरिजिनल speed इसकी सात है और आने वाली speed है वो है इसकी पाँच, तो यहाँ से टाइम का रेशियो आपने निकाल दिया पाँच रेशियो सात। बस अब आराम से समझते चले इसको। उसने कहा कि अब उसे बयालीस किलोमीटर की दूरी तय करने में एक घंटा चालीस मिनट अड़तालीस सेकंड लगते हैं। तो जब आपको उसने सेवन यूनिट की वैल्यू दी एक घंटा चालीस मिनट अड़तालीस सेकंड, तो सेवन यूनिट के अकॉर्डिंग आपने उसको चेंज किया आर में, एक प्लस चालीस बट्टे साठ प्लस पैंतालीस बट्टे साठ गुणा साठ, तो आपका टोटल यूनिट जो निकल के आया सेवन यूनिट बराबर एक प्लस दो बट्टे तीन प्लस एक बट्टे पचहत्तर। अब आपने इसको फ्रैक्शन फॉर्म में जोड़ा तो ये निकल के आया सेवन यूनिट बराबर एक सौ छब्बीस बट्टे पचहत्तर। अब इसने अब आपने इसको आगे सॉल्व किया तो छः बट्टे पच्चीस, ये इसकी ओरिजिनल टाइम था। ओरिजिनल टाइम से आपने कंपैरिजन किया तो यहाँ पाँच आर है तो आपने पाँच आर का वैल्यू निकाला तो पाँच गुणा छः बट्टे पच्चीस, तो पाँच आर की वैल्यू आई छः बट्टे पाँच। यहाँ से पाँच आर की वैल्यू छः बट्टे पाँच आई तो आपको दूरी उसने दे रखी थी बयालीस किलोमीटर, चाल बराबर दूरी बट्टे समय था, तो बयालीस बट्टे छः बट्टे पाँच ये ओरिजिनल टाइम है, ध्यान रखना इस बात का। तो बयालीस बट्टे छः बट्टे पाँच तो पैंतीस किलोमीटर पर आवर, तो ओरिजिनल speed इसकी कितनी निकल के आई पैंतीस किलोमीटर पर आवर। इसको कॉपी कीजिए फटाफट से।
आपको इतने सारे क्वेश्चन करा दिए जाएंगे कि आप किसी भी किताब से क्वेश्चन लगाएंगे तो कोई क्वेश्चन नहीं रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए, एक व्यक्ति <clears throat> नेक्स्ट लिखिए, एक व्यक्ति किसी गंतव्य पर, एक व्यक्ति किसी गंतव्य पर अपनी वास्तविक चाल की, एक व्यक्ति किसी गंतव्य पर अपनी वास्तविक चाल की पाँच बट्टे तीन चाल से जाता है। एक व्यक्ति किसी गंतव्य पर अपनी वास्तविक चाल की पाँच बट्टे तीन चाल से जाता है तो वह चौबीस मिनट पहले पहुंच जाता है, तो वह चौबीस मिनट पहले पहुंच जाता है। तो व्यक्ति के पहुंचने का निर्धारित समय ज्ञात कीजिए। तो देखिए वही क्वेश्चन है, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं इसमें। देखिए पाँच बट्टे तीन चाल से जाता है वास्तविक चाल की, तो ओरिजिनल speed क्या रही बेटा इसकी, तीन। तो एस वन रेशियो आप एस टू देख रहे होंगे, तो तीन ये हो गया और पाँच ये हो गया। अगर मैं T one ratio T two देखूंगा तो कितना हो जाएगा, तीन सॉरी पाँच रेशियो तीन। अब देखिए पहले उस आदमी को पाँच मिनट लग रहे थे, अब उसे कितने लग रहे हैं, तीन मिनट, मतलब वो पहले पहुंच रहा है। तो पहले पहुंच रहा है तो कितना मिनट पहले पहुंच रहा है आपके अकॉर्डिंग, दो मिनट पहले, और उसके अकॉर्डिंग कितना पहुंच रहा है वो चौबीस। तो इससे इसको काटेंगे तो एक यूनिट का वैल्यू कितना आएगा, बारह। यहाँ से इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, बारह पन साठ मिनट, या आप क्या कह सकते हैं एक आर. तो उसके पहुंचने का निर्धारित टाइम क्या आया, एक घंटे या साठ मिनट। करना कुछ भी नहीं है, तीनों के तीनों क्वेश्चन जो मैंने आपको कराए हैं सेम क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति अपनी वास्तविक चाल की पाँच बट्टे तीन चाल से जाता है तो उसका ओरिजिनल speed तो तीन था, बाद वाला speed पाँच था क्योंकि बढ़ गया speed. अब यहाँ पे अगर आपने टाइम निकाला तो टाइम का रेशियो देखिए पाँच और कितना आया तीन। वो अब पहले पहुंच रहा है तो यहाँ पे दो मिनट पहले पहुंच रहा है और यहाँ पे चौबीस मिनट पहले पहुंच रहा है, तो दो यूनिट की वैल्यू चौबीस, एक यूनिट की वैल्यू आई बारह। तो यहाँ से आपने इसका मल्टीप्लाई किया तो साठ मिनट आया, या आप क्या कह सकते हैं एक आर आया। उतारे फटाफट।